प्रदान जी आपके क्या मांग है किस किन मांगों को लेकर आप इचक कजाम कर रहे हैं देखे जिस परकार सभी को पता है कि दलीतों के साथ पिछले सेक्ड़ों वर्सों से अत्याचार होते आए बाबा साब ने सभीधान के अंदर एक एक्ट बनाया कि उसके अंदर दलीतों की रक्षा के लिए जो कानून बनाया आग जो हमारे देश के चीप जश्चित मिस्राजी है उन्होंने तुरंत बिगर सोचे समझे उस सभीधान को बदलने की कोशिश किये और उस सभीधान को अंदर हमारे साथ और भी जादा अत्याचार होंगे क्योंकि उस सभीधान में जो होगा वो यह होगा कि अगर आज हमारे साथ किसी परकार की अगर कोई अत्याचार हो रहा है हमारे साथ हमारे घरों को जलाया जा रहा है हमारे बच्चों को पढ़ने के लिए वंचित रखा जाता है हमें उससे बचने के लिए बाबा साब ने जो अधिकार दिये थे आज उसको खतम करने जा रहे हैं और हमें फिर उसी रहा पर उसी बैक पर लाने की कोशिश किया जारे जो स्वन जाती से संबंदी जो बड़े लोग उपर बैठे जो सरकार चला रहे हैं जो भाजपास सरकार है यह मिस्राजी जो चीफ जश्टीस स्प्रीम कोट के वह भाजपास के आदमी है और उन्होंने एक सेकंड के अंदर जो यह काम किया है यह बहुत ही बहुत ही गलत काम है तो आपको लगता है कि भारते जनता पार्टी का रोल है अगर भारते जनता पार्टी नहीं होती है जो इसमें एक जनल होते हैं उनको वहां जाके अपनी दे नहीं पड़ती है लेकि वहां कोई भी नहीं गया आज यह हालात है कि सुप्रिम कोट के अंदर जितने चीफ जश्टीस बैटे है मिस्राजी सिर्फ अपनी चला रहे है किसी को पूछना नहीं चाह रहे और इस सम होगा कि हमारे आने वाले भविस्टे के लिए हमारा पूरा समाद दली समाज पूरा खत्रे में होगा हमारे बच्चे हमारी माताई बहने आगे बढ़ नहीं सकती उनको रोकने के लिए उनकी तरक्की को रोकने के लिए हमें यह समीधान को बदला जा रहा है और हम इसका रहने रोकी गई रोड़ों पे जाम लगा दिया गया है और आज हम भी अपने समाज को जाइरूद करने के लिए इस कानून के विरोध में जो कानून को ये फेर बदल किया जा रहा है इसके विरोध में आज हम यह तमाम हमारे दली समाज के रोगें